हेलो फ्रेंड्स, हम लोग आए हैं पिपलानी मार्केट। आज नुपुर ने कहा था कि वो पसंद करेगी गणेश जी, तो बस नुपुर के आने का इंतज़ार कर रहे थे। नुपुर आई और वैसे ही हम लोग सब पिपलानी मार्केट आ गए हैं। और यहाँ देखिए इतने वैरायटीज़ ऑफ गणेश जी रखे हुए हैं। एमपी में बहुत धूमधाम से गणेश जी अ, मतलब अ, मनाया जाता है। अ, गणेश चतुर्थी दस दिन तो इतनी रौनक रहती है, हर कॉलोनीज़ में एक से एक गणेश जी बिठाए जाते हैं और बहुत अच्छे से डेकोरेट करते हैं। महाराष्ट्र में तो ये होता ही है और एमपी में भी बहुत अच्छे से अ, होता है ये सब चीज़ें। तो इतनी रौनक रहती है और जब गणेश जी उठ जाते हैं ना तब थोड़ा सा लगता है, अ, मतलब थोड़ा दुख होता है, सूना सूना सा हो जाता है ऐसा लगता है। तो देखिए इतने सारे गणेश जी हैं और मिट्टी के भी हैं और पीओपी भी हैं। आजकल हम लोग मिट्टी के प्रेफर कर रहे हैं, इको फ्रेंडली भी है और अच्छे से ठंडे हो जाते हैं ये, मतलब गल जाते हैं अच्छे से मिट्टी मतलब पानी में, इसलिए सब लोग बोलते हैं कि मिट्टी का ही मतलब ज़्यादा शुभ भी रहता है। तो दो तीन साल हो गया या ज़्यादा ही हो गया, चार पाँच साल से मिट्टी के गणेश जी हम लोग लेके आ रहे हैं। तो बस वही ढूंढ रहे हैं क्योंकि पीओपी के ज़्यादातर मिल जाते हैं इजीली और मिट्टी के गणेश जी के थोड़ा सा देखना पड़ता है। तो बस ये वाला देखिए गणेश जी नुपुर ने पसंद कर लिया है और वो कह रही थी थोड़े से जो हंसते हुए गणेश जी होंगे ना मम्मी वो ही मुझे चाहिए, थोड़े से जो चुपचाप रहेंगे ना वो मतलब वो वाले नहीं चाहिए, सीरियस वाले गणेश जी नहीं चाहिए। तो बस वही ढूंढने के लिए हम लोग दो तीन शॉप होके आ गए थे। और मम्मी हर साल आती है हमारे यहाँ, तो बस मम्मी को मैं बुलाती हूँ, स्वीटी भी आती है, इन लोग सब आते हैं। तो मम्मी रंगोली हमेशा हर साल बनाती है, तो मम्मी से मैंने कहा मम्मी आप ही शुरुआत करिए करके, यहाँ पे फुलेरा बंधेगा हरतालिका के लिए। तो
Hello friends, welcome to my blog. Happy Teej. जो जो लेडीज हैं आज तीज का व्रत कर रही हैं उन लोग को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज तीज फेस्टिवल है तो आज मैं निर्जला व्रत करूंगी, मतलब सुबह से किया है और पूरी रात करूंगी, कल सुबह ही कुछ भी मतलब लूंगी मैं। तो देखिए उसकी तैयारी चल रही है। यहाँ पे हम लोग फुलेरा बांधेंगे, यहाँ दिखाओ शुरू करो। यहाँ जो है ना यहाँ से पूरा फुलेरा बांधते हैं हम लोग। तो आपके साथ मैं पूरा वीडियो शेयर करूंगी फ्रेंड्स। ठीक।
अब ये बांध रहे हैं फुलेरा। हाँ थोड़ा सा हाइट कर लो,
और
हाँ इतना ठीक है, इतना ठीक है, बस थोड़ा सा नीचे, थोड़ा नीचे, हाँ
और
हाँ इतना ठीक है, इतना ठीक है, बस।
எல்லாம் எடுத்து வை வித்யா சீக்கிரம் சாமிக்கு.
यहाँ पे एक जंगल का वो क्रिएट करेंगे लोकेशन, तो ये सब बिछाएंगे इसमें ताकि जंगल जैसा लगे, क्योंकि पार्वती जी और उनकी फ्रेंड दोनों जंगल में गए थे शिव जी को पाने के लिए, तो इसलिए जंगल जैसा लोकेशन लाना पड़ेगा, करना पड़ेगा। हाँ इसमें लगाओ।
अक्षु कटर नहीं लाया अभी तक? जाओ दो। रुको रुको अभी रुक जाओ।
हाँ बस हो गया ना।
हाँ ठीक है।
अब इससे इसको फ्रंट पूरा वो क्लोज करो।
मम्मी जी हर साल मुझे मतलब साड़ी देती है तीज के लिए। तो ये देखिए, ये साड़ी भी मम्मी ने मुझे ला के दी है। तो आप लोग बताइए कैसी लग रही है साड़ी। और ये मतलब बहुत ही पवित्र कहना चाहिए जो पूजा होती है ना, बहुत ही पवित्र है, जैसे करवा चौथ है मतलब तीज है, ये सब क्या बहुत ही पावरफुल मतलब कहला, कहलाना चाहिए व्रत रहता है। तो इसमें क्या है मतलब रहता है कि जो हिमालय राज है ना, पार्वती जी के पापा पिताजी, उन्होंने मतलब विष्णु भगवान को वर चुन लिया था इनके लिए, और ये शंकर भगवान को चुन चुकी थी। तो इसीलिए इनको मतलब जब पता चला कि विष्णु भगवान को चुन लिया है तो ये अपनी सखी के यहाँ गई और बोली कि चलो हम लोग कहीं और चलते हैं, क्योंकि पापा मतलब मुझे मेरी शादी उनके साथ करा देंगे विष्णु भगवान के साथ। तो वो उनकी फ्रेंड उनको लेके गई जंगल में, घोर जंगल में ले गई और वहाँ इन्होंने बहुत ही कड़ी तपस्या करी थी। बताते हैं कई हजारों वर्ष तक इन्होंने तपस्या करी थी शंकर जी को पाने के लिए। तो फिर शंकर जी प्रसन्न हो गए थे, फिर उन्होंने मतलब दर्शन दिए और तथास्तु कहा था। फिर इनके पिताजी भी आ गए थे वहाँ पे, वो भी मतलब राजी हो गए थे। तो बहुत ही अच्छा व्रत है ये। और मतलब इस दिन ये सब बनते हैं। तो ये सब मैंने खुरमी बना ली थी नमकीन, और मीठे में बेसन के लड्डू बना लिए थे, और नमकीन में मैंने मठरी भी बनाई थी, तीन ही चीज़ बनाई थी। ये देखिए कितनी प्यारी मूर्तियां हैं, बहुत ही सुंदर सुंदर मूर्तियां मिलती हैं मार्केट में। तो हम लोग देखते हैं कि <laughs> बहुत ही सुंदर देख के ही चुन के ही लाते हैं। तो इस बार ऑरेंज कलर के कपड़ों में बहुत ही सुंदर लग रही थी। और बस यही सब फल वल लग, मतलब चढ़ाते हैं और पोथी पढ़ते हैं। मेन तो पोथी का रहता है, बुक रहती है पतली सी, आठ दस पेज की, बस उसको पढ़ना रहता है और उसको सुनना भी बहुत मतलब अच्छा रहता है, दोनों के लिए बहुत अच्छा है, पढ़ने भी और सुनना भी। तो पूरे घर के मेंबर्स बैठ जाते हैं और मैं ही हर साल पढ़ती हूँ। हम लोग पंडित जी को नहीं बुलाते हैं, शुरू में बुलाते थे, अभी तो खुद ही हम लोग कर लेते हैं। तो देखिए सब लोग बैठ गए आके, और नुपुर भी बैठी आके, नुपुर को भी हम लोग ने कह दिया था आके बैठो करके। नुपुर तो वैसे भी बहुत ये सब चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट लेती है, उसको बहुत अच्छा लगता है ये सब, पूजा पाठ मम्मी करती है ना, तो वो भी आके अच्छा लगता है उसको ये सब। तो रात भर नुपुर भी जगी है मेरे साथ, नुपुर अक्षु भी जगे थे और ये भी जगे थे, मतलब पूरी रात हम लोग जगते हैं। तो बहुत अच्छा लगता है। इसमें मतलब सोना भी नहीं चाहिए, इसमें हर चीज़ का एक ना एक कुछ ना कुछ दिया है। आप पानी ले लेंगे तो जोंक बन जाएंगे, आप खाना ले लेंगे तो कुछ बन जाएंगे, मिठाई खा लेंगे तो बिल्ली बन जाएंगे, मतलब हर चीज़ का है। सो जाएंगे तो अजगर बन जाएंगे, ऐसा है इस मतलब बुक में, जो हरतालिका की जो बुक होती है ना इसमें। और इसका इतना अच्छा इसका मतलब फल मिलता है कि इसमें ये रहता है कि आप मतलब ये व्रत अगर आपने एक बार भी किया तो एक हजार अश्वमेध यज्ञ कराने का फल प्राप्त होता है और सौ वाजपेयी यज्ञ कराने का फल प्राप्त होता है। मतलब इतना पावरफुल व्रत है ये। तो बहुत अच्छा लगता है ये सब चीज़ें, मतलब हम लोग करते हैं ना तो अच्छा लगता है ये सब चीज़ें। और बस टाइम कट ही जाता है तो मंदिर वंदिर में थोड़ा सा चली जाती हूँ और आधे एक घंटे मंदिर में बैठ आती हूँ। कई लोग क्या मंदिर से करते हैं, मैं शुरू से घर से कर रही हूँ ना, बस इसीलिए। तो पोथी पढ़ के इसकी आरती करते हैं, पाँच आरती करते हैं इसकी, टोटल पाँच आरती होती है और पाँच बजे लास्ट आरती होती है, वो नहा के करते हैं। चार आरती कर लेते हैं, फिर नहा के पांचवी आरती करते हैं हम लोग। तो बस उसके बाद जो खाना है खा लेते हैं और प्लेट में जो भी रखा है ना वो को हम लोग सुबह ही मतलब उसको टच करते हैं, रात में उसको नहीं छूते हैं। और कोई जैसे घर आता है ना तो उन लोग को हम लोग अंदर से जो बना के रखते हैं ना वो सब देते हैं, जिनका फास्ट नहीं रहता है। तो लेडीजें क्या एक दूसरों के मतलब घरों में जाती हैं और मतलब कई घरों में कीर्तन भी होता है, बहुत अच्छा लगता है ये सब चीज़ें। तो मुझे ये सब चीज़ें बहुत मतलब थोड़ा सा है लगाव मुझे ये पूजा पाठ से, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और मंदिर भी जैसे जाती हूँ ना, एकदम उठ के आने की इच्छा नहीं होती मेरी। कोई भी मंदिर जाऊँ ना, ऐसा लगता है कम से कम आधा घंटा तो बैठना चाहिए मिनिमम, ऐसा लगता है मुझे। तो ये जो बुक मैं पढ़ रही हूँ ना, ये पच्चीस साल से ये इसी बुक से मैं पढ़ रही हूँ, मतलब इतनी पुरानी बुक है। और उसके पहले हमारी मदर इन लॉ मतलब पढ़ती थी, वो करती थी। तो आप सोचिए कितनी पुरानी बुक है ये। आ, मतलब उन्होंने जब तीज किया था ना, मैं शादी हो गई थी तो शादी के बाद से मैं पढ़ रही इस बुक से, उससे पहले वो पढ़ती थी। तो बहुत ही पुरानी बुक है और इससे बहुत यादें जुड़ी हुई है, तो बस इसलिए मैं <laughs> यही बुक रखती हूँ हर मतलब हर साल। अच्छा भी लगता है मुझे। अब हम लोग आ गए हैं मंदिर, पीछे मंदिर है शिव जी का, बहुत ही सुंदर मंदिर है और हमेशा मैं जाती भी रहती हूँ मंदिर, अक्सर मैं जाती हूँ मंदिर में, रोज़ एक मंदिर जाना रहता है, मेरा नियम बनाया मैंने। आ, मतलब शिव जी के मंदिर नहीं जाऊँगी ना, कहीं घूमने जाएंगे तो वहीं आसपास में देख लेती हूँ, जो भी मंदिर है दर्शन कर लेती हूँ, चाहे वो गणेश जी के हों, देवी जी के हों और हनुमान जी के हों, कोई भी मंदिर हो, मतलब मंदिर जाना है मुझे, मतलब ऐसा कुछ नियम बनाया था मैंने। तो बस मंदिर चली गई, वहाँ भी ये फुलहरा बनता है एक कॉमन, और सब लोग अपने घर से मूर्तियां लेके आते हैं और जो भी चीज़ें हैं प्रसाद वरसाद वो सब लेके आते हैं उन लोग, और वहीं पूजा होती है, इकट्ठे पूजा होती है। तो बहुत अच्छा लगता है ये सब चीज़ें। तो मंदिर में जाके थोड़ी देर ऐसे ही भजन कीर्तन सुन लिया और फिर आ गए घर। और घर में भी कुछ लोग आए थे मिलने के लिए, आते हैं कई लोग जो व्रत करते हैं वो भी आते हैं, जो व्रत नहीं करते वो भी कुछ देर बैठ के जाते हैं। तो बस इस टाइप से मेरी पूजा हो गई। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप लोग की कैसे होती है।
तो फ्रेंड्स हम लोग ऐसे ही पूरी रात जगते हैं और हॉल में फुलेरा बांधते हैं हर साल और यहीं बैठे रहते हैं हम लोग। और पांच आरतियाँ होती है हम लोग के में, तो चार आरती जैसे रात तक कर लेंगे और सुबह पाँच बजे पांचवी आरती करते हैं नहा के। तो बस पांचवी आरती करने के बाद जैसे ककड़ी से हम लोग शुरू करते हैं ना फास्ट, वैसे ककड़ी से ही ख़त्म करते हैं। तो खीरा या ककड़ी जो भी है अपने पास वो हम लोग रख लेते हैं, वो अभी मतलब चढ़ाया ही हम लोग ने, तो बस वही खा लेते हैं, सबसे पहले वही खाते हैं। और उसको खाने के बाद फास्ट हमारा खुल जाता है, मतलब हो जाता है। उसके बाद जो खाना है अपन खाते रहो। फिर थोड़ा बहुत सो जाते हैं, सुबह का टाइम हो ही जाता है, एक आध दो घंटे सो जाते हैं, क्योंकि कल गणेश जी बैठेंगे तो कल के लिए भी मोदक वगैरह सब बनेगा कल।
तो कल की तैयारी भी करनी है तो गणेश जी तो मैं लेके आ गई हूँ, साथ में ही लाती हूँ हर साल, हरतालिका भी लाती हूँ और गणेश जी भी लाती हूँ। तो बस गणेश जी लेके आ गई हूँ मैं, और कल गणेश जी बिठाएँगे शुभ मुहूर्त में, तो बस उसकी तैयारी करेंगे। तो थोड़ा बहुत रेस्ट कर लेते हैं। और अभी जैसे जैसे रात हो जा होती जा रही है ना, थोड़ी सी एनर्जी डाउन होती जा रही है, क्योंकि मैं चाय भी नहीं पीती हूँ। मेरी आदत नहीं है कि मैं रात में, कई लोग आरती के बाद चाय पी लेते हैं, पहली आरती दूसरी आरती के बाद चाय पी लेते हैं। तो दो आरती हो गई है, पर मैंने अभी चाय नहीं पिया और मैं सुबह तक नहीं पीऊंगी। मतलब सब भगवान के ऊपर है, अपन क्या है, अपन तो कुछ नहीं है। सब भोलेनाथ ने इतनी शक्ति दे के रखी है, माता पार्वती ने इतनी शक्ति दी है कि सब कर लेंगे, हो जाएगा सब मैनेज। तो फ्रेंड्स मैं जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए। ओके बाय बाय। तो once again friends happy Teej, और कल गणेश चतुर्थी है तो एडवांस में आप लोग को हैप्पी गणेश चतुर्थी। चलो जल्दी मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।